दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पासपोर्ट के लिए आप किस प्रकार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे, किस प्रकार आपका कंप्लीट वेरिफिकेशन होता है और कैसे आपको पासपोर्ट प्राप्त होता है। क्योंकि हाल में ही हमने पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना आपको सिखाया था और उसमें हमने खुद अपना पासपोर्ट अप्लाई किया था, जबकि मेरा जो वेरिफिकेशन है हाल में ही कंप्लीट हुआ है। तो किस प्रकार आप पासपोर्ट का वेरिफिकेशन कंप्लीट करवा पाएंगे, जो कि प्रैक्टिकली आपको हम बताने वाले हैं। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि जो भी इस तरह का वीडियो हो आपको मिल सकेगा। सबसे पहले समझ लीजिए कि जब भी आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको एक रिसिप्ट मिलता है। जो रिसिप्ट आपको मिलता है उसमें एक समय निर्धारित होता है कि आपका अपॉइंटमेंट किस डेट को है। जो डेट आपने निर्धारित किया होगा और एक समय भी आपने निर्धारित किया होगा कि इस समय पे हमें अपॉइंटमेंट लेना है, तो सेम उसी डेट को उसी समय से आपको 15-20 मिनट पहले आपको पासपोर्ट ऑफिस पहुंच जाना चाहिए, जो भी पासपोर्ट ऑफिस आपने सेलेक्ट किया है। ये नहीं कि आपका आवेदन कल का है लेकिन आप आज ही पहुंच गए, तो ऐसा नहीं करिए। जो समय आपने निर्धारित किया है, जो टाइम दिया, उससे आधा घंटा मैक्सिमम आप पहुंच जाए वहां पे आप वेरिफिकेशन के लिए। सबसे पहले जो आपको रिसिप्ट मिला होगा, प्रिंट आउट निकला होगा, जो आपका अपॉइंटमेंट वाला रिसिप्ट होगा, उस रिसिप्ट को पासपोर्ट ऑफिस में जैसे ही आप प्रवेश करते तो वहाँ पे गार्ड होगा, वो गार्ड आपका पासपोर्ट के लिए जो रिसिप्ट है वो पहले आपसे ले लेंगे। फिर आपको बोलेंगे कि आप यहाँ पे बैठ जाइए बाहर में, हम आपको फिर बुलाएंगे। कुछ देर बाद आपको बुलाया जाएगा, उसके बाद आपसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम स्टार्ट होता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में समझ लीजिए यहाँ पे आपने जो क्वालिफिकेशन सेलेक्ट किया होगा, अगर मान लीजिए आपने 10th 12th पे ही आपने पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया था या आपने ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई किया था, तो आपका जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, 10th का मार्कशीट, 12th का मार्कशीट और ग्रेजुएशन का मार्कशीट, अगर ग्रेजुएशन लगाया है तो ग्रेजुएशन का मार्कशीट आपको लगेगा। ये तीनों आपको ओरिजिनल देखा जाएगा। साथ ही ओरिजिनल के साथ ये तीनों का जीरोक्स आपके साथ होना जरूरी होगा और आपका आधार कार्ड होना काफ़ी ज़रूरी है। आधार कार्ड भी ओरिजिनल कॉपी होना चाहिए। पैन कार्ड मैंडेटरी नहीं है, अगर आपके पास पैन कार्ड है तो आप लगा सकते हैं, अन्यथा आप इसे छोड़ सकते हैं। फिर इसमें भी एक केस है कि अगर आपने डेट ऑफ बर्थ के लिए पैन कार्ड को ही लगाया था तो उस केस में आपको पैन कार्ड दिखाना पड़ सकता है, लेकिन अगर आपने आधार कार्ड को ही सिलेक्ट किया था तो आधार कार्ड आपको लेकर जाना जरूरी होता है। काफ़ी बार आपसे पासबुक भी मांगा जा सकता है अगर आप पे ज़्यादा डाउट होता है तो उस केस में आप पासबुक को भी ले जा सकते हैं। और ख़ास बात यह है कि पासबुक जब भी आप ले जाए तो करेंट का, यानी जिस साल आप अप्लाई कर रहे हैं उस साल का स्टेटमेंट उसमें होना ज़रूरी होता है। तो ये सभी प्रोसेस आपका कंप्लीट होने के बाद एक पिक्चर आपका क्लिक होता है। पिक्चर क्लिक होने के बाद आपसे अगर आपने SMS alert करवाया होगा पासपोर्ट के लिए तो आपसे 50 रुपये लिए जाएंगे और साथ ही कहीं कहीं कोई ऑफिस में आपसे स्पीड पोस्ट के लिए भी 50 रुपये लिए जाएंगे, यानी टोटल 100 रुपये आपसे लिया जा सकता है। 100 रुपये आपको पेमेंट करना होगा। तो इस प्रकार आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट होता है 24 से 48 घंटे में आपके नंबर पे एक SMS आ जाता है, थाना वेरिफिकेशन के लिए, क्योंकि आपको जो वेरिफिकेशन होगा जिस थाने को आपने सेलेक्ट किया था उसी थाने पे होता है। फिर थाने से आपको कॉल आता है, थाने में जाकर आपको वेरिफिकेशन करवाना पड़ता है। अब थाने में किस प्रकार के डॉक्यूमेंट आपको लगेगी वो समझिए। थाने में भी आपने जो भी आवेदन करते समय अगर आपका क्वालिफिकेशन जो भी सिलेक्ट किया था वो तो लगेगा ही। खास बात यह है कि जब भी थाने में वेरिफिकेशन होता है वो आपका वेरिफिकेशन होता है, आपका एड्रेस का वेरिफिकेशन होता है। तो उस केस में आपका जो एड्रेस प्रूफ होता है, जैसा अगर आपने आधार कार्ड को दिया था तो आधार कार्ड जरूरी होता है। आपका कैरेक्टर के बारे में पूछा जाता है कि आप पे किसी भी प्रकार के केस मुकदमा तो नहीं है, थाना पूरी तरह वेरीफाई करता है। अगर आप इस प्रकार नहीं पाया जाता है तो फिर आपका थाना का जो वेरिफिकेशन है कंप्लीट होगा। थाना में काफ़ी बार आपसे एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो कि लेटर पैड के अनुसार आपके मुखिया के मार्फत से मांगा जा सकता है, तो वो भी आपको वहाँ पे देना पड़ेगा। तो इस प्रकार उसको आप वेरिफिकेशन कंप्लीट करवाना है। ये एक वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपको 15 से 20 दिनों में आपका जो भी एड्रेस दिया गया उस एड्रेस पर आपका ओरिजिनल पासपोर्ट भेज दिया जाता। तो ये एक कंप्लीट प्रोसेस था पासपोर्ट का वेरिफिकेशन करवाने का, जैसे हमने करवाया। ये रिसिप्ट आपको थाना पर लेके जाना जरूरी होता है। मैं आशा करता हूँ हमने जो भी जानकारी आपको दिया समझ में आया होगा। कोई डाउट आपको बच गया तो आप कमेंट कर सकते हैं, साथ ही Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।